Uh, so good morning everyone. I welcome you all to uh, Let's Crack UPSC uh, CSE. So आज के जो टॉपिक्स हैं, सैटरडे है तो आज जो टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। So all these are the topics that we are going to discuss. पहला चीज़ तो ये है कि uh, आज आपका जो एक्सप्लेनर सीरीज है वो नहीं आती है। I hope you all are aware. Will discuss about the G seven. G seven ये I R का टॉपिक है। फिर उसके बाद Kherson रीजन है, ये ज्योग्राफी में मैपिंग के रूप में हम लोग देखेंगे। फिर Beidou and China dominance, ये टॉपिक साइंस एंड टेक्नोलॉजी और आईआर को लिंक कर सकते हैं। Energy inequality एक टॉपिक आपका इकोनॉमी एनवायरनमेंट के अंदर हम like we can include. Science sorry supreme court on EPFO scheme, ये पॉलिटी एंड गवर्नेंस का टॉपिक आ जाएगा, ठीक है। प्रीलिम्स के जो टॉपिक्स हैं, प्रीलिम्स के topics I cover under in U U I S channel, ठीक है। तो मच्छू रिवर है जो टॉपिक मैंने आपके लिए कवर किया, प्रेसिडेंट सिल्वर ट्रफेट क्या है, नेत्राडल्स क्या है, हुंगा टोंग तोंगा हुंगा हैप्पी वॉल्केनो क्या है, इसमें एक पैरालैक्स अफेक्ट क्या होता है, कैसे आप सब नापते हो, तो ये सब चीज़ें इस यू आई एस चैनल के अंदर आप लोग देख सकते हो। Yesterday it's the video is already uploaded, nine minutes का है, ठीक है। प्रीलिम्स एस्पेक्ट से रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो आई आई एम कवरिंग लाइक अलग अलग जगह से जो है वो सेपरेट आई एम कवरिंग, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स आज के पेपर के अंदर है जो we are going to discuss. So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. Unacademy civil service championship जो है इसका हिस्सा आप लोग जरूर से बने, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास मौका है स्कॉलरशिप जीतने का, लाइक है ना, टॉप फाइव रैंक है तो उनको they will have the opportunity to meet and greet with IAS officers. तो फिफ्टी एम सी क्यूज हैं, सिक्सटी मिनट है, नवंबर थर्टीन ग्यारह बजे, ठीक है। If they are asking for the code, use this code that is S P L I V E. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, S P L I V E. तो ये कोड इस्तेमाल करके आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत ही ग्रेट अपॉर्चुनिटी है अनअकैडमी सिविल सर्विस चैंपियनशिप, क्योंकि साल में एक बार होती है तो आपके पास स्कॉलरशिप जीतने का भी मौका है। आ, आप मुझसे अनअकैडमी में करंट अफेयर कोर्स के लिए भी जुड़ सकते हैं। आज जैसे क्लास है साढ़े ग्यारह बजे, नवंबर जो है नवंबर का जो current affairs we are covering, मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर का ऑलरेडी हो चुका है, तो you have to use this code that is S P L I V E और आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। S P L I V E और आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। आ, जब आप ज्वाइन करते हैं इस कोड को डाल के तो आ, एक तो अमाउंट भी रिड्यूस होगा, उसके अलावा सारे Educator के सारे कोर्सेज जो है वो भी आप एक्सेस कर पाएंगे। पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी जितने दूसरे सब्जेक्ट्स हैं वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। आप ऐसा नहीं कि सबको अलग अलग जो ज्वाइन करना, जैसे नेटफ्लिक्स होता है उस तरीके से एक बार Subscription लिया तो सारे कोर्सेज आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ग्रेट अपॉर्चुनिटी आपके पास हमेशा से रहती है, अपने प्रिपरेशन को अच्छा कर सकते हैं। तो कोड याद रखना है, that is S P L I V E. So let's start with the first topic. G seven coalition said to agree on setting fixed price for Russian oil.
देखो ये न्यूज़ है, like we need to be aware of. यहाँ पे अगर आप देखोगे कि जो G7 है, G7 ने कहा, G7 जो ग्रुप्स है, कंट्रीज ग्रुप है, उन्होंने हाईलाइट किया है कि जो रशियन ऑयल है उसका प्राइस को फिक्स किया जाए। देखो ये टॉपिक थोड़ा सा आर्गुमेंट आप थोड़ा सा कैरी कर सकते हो कई सारे लेवल पे। और जैसे अगर आज के समय में देखा जाए, रशिया की बात करें तो इफ़ यू टॉक अबाउट, अभी आप एक आज हेडलाइन देखोगे, आई आर का पेज है, अगर आप उसमें थोड़ा सा if you will go through it you will find कि जर्मनी के जो चांसलर हैं, जर्मनी के चांसलर वो आपके चाइना के प्रेसिडेंट के साथ उनकी फ़ोटो आई है, आई थिंक चाइना में है, इस वजह से आई होगी। तो ये है, तो जर्मनी जो है why it is reaching to China, Germany जो है वो चाइना क्यों रीच कर रहा है, इसके लिए देखोगे तो जो नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है, नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है जिसके माध्यम से रशिया से होते हुए, रशिया से होते हुए जो नेचुरल गैस है वो बहुत सारे यूरोपियन देश तक पहुंचती है। अब देखो समझने की बात यह है कि अभी आ, जो स्थिति है वो क्या है कि जैसे गर्मियों के टाइम में हीट वेव्स थी और इस समय विंटर्स है, दोनों में एनर्जी कंजम्पशन बहुत हाई हो जाता है। Energy consumption is very very high. जैसे जब ठंड बहुत होती है तो फिर यूरोपियन देशों में उस समय भी energy consumption is very high, बहुत सारी चीज़ों को जलाने में, गर्म रखने में एनर्जी कंजम्पशन बहुत हाई होता है। तो एनर्जी जो सोर्स है इसका, रशिया की जो नेचुरल गैस है वो आपका बनता है। तो जर्मनी इज ऑल्सो ट्राइंग कि एक ठीक है चलो चाइना के साथ भी रिश्ता बनाएंगे, चाइना के साथ रिश्ता बनाएंगे तो रशिया के साथ भी बना के रखेंगे, और फिर जो ये नेचुरल गैस एंड ऑल उसके लिए चाइना पे, चाइना के माध्यम से रशिया पे भी प्रेशर आपका बनाया जा सकता है, क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट सोर्स बन जाता है अगर देखा जाए। दूसरा क्या है कि प्राइस जो है इंटरनेशनल लेवल पे उसका फ्लक्चुएशन ना हो, इस पर भी आ, कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि देखो रशिया के पास भी, रशिया को भी है कि जो भी अभी जैसे यूक्रेन के अंदर हो रहा है, यूक्रेन में जो ये वॉर की स्थिति है, इस वॉर की स्थिति में भी रशिया को जो मनी है उसकी रिक्वायरमेंट है, बहुत ह्यूज अमाउंट उसका जो पैसा है वो खर्चा हो रहा है वॉर में, तो उस चीज़ को भी उसे बैलेंस करना, it has to balance it. अगर वो नहीं बैलेंस कर पाएगा it will be very difficult for the you know मतलब इकोनॉमी को ग्रो कर पाना, रशिया की इकोनॉमी डाउन जा सकती है। तो रशिया को भी है कि ठीक है मुझे अलग अलग प्लेयर्स मिल जाएँ, तो uh, अलग अलग जो प्लेयर्स हैं अगर वो मिल जाए मेरे नेचुरल गैस मेरे ऑयल को खरीदेंगे तो उससे जो रशिया है, रशिया की भी अर्निंग अच्छी आपकी हो पाएगी। तो इसी कंटेक्स्ट में G7 वाले भी दे आर ऑल्सो ट्राइंग कि ठीक है जो फिक्स्ड प्राइस है रशिया ऑयल का जो है रखा जाए। So when you talk about the G7, it's informal forum, ये शब्द आप याद रखना, इट्स अ इनफॉर्मल फोरम। और इसमें कौन कौन से देश याद रखो, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK, US. Even अगर आप देखोगे like we have already discuss national security strategy, जो कि यूएस के द्वारा अपना जो डॉक्यूमेंट रखा गया उसमें कहा गया है कि इंडिया को भी फ्यूचर में इस ग्रुप में हिस्सा बनाया जा सकता है। और इसमें यूरोपियन यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव भी हमेशा इसकी मीटिंग अटेंड करते हैं। अभी 2022 में जर्मनी के पास G7 की प्रेसिडेंसी आपकी है और वर्ल्ड इकोनॉमिक समिट, पहले ये वर्ल्ड इकोनॉमिक समिट है, फिर बाद में ये G7 बना, launched in 1975 by French president, जो फ्रेंच प्रेसिडेंट है उनके द्वारा ये लॉन्च किया गया, and then federal chancellor Helmut Schmidt के द्वारा। और फिर Germany, France, Great Britain, Italy, Japan, US, group of six, फिर उसके बाद आई थिंक बाद में एक और भी देश जो है एक ऐड हो गया, कौन सा ऐड हुआ, कनाडा, और ये सब भी बाद में ऐड हो, हो गए होंगे। तो देखो जब पहली बार नाइनटीन सेवेंटीज़ में जब ये लोग साथ में आए थे तो इनका जो एम था वो था ऑयल क्राइसिस की वजह से, जैसे ऑयल क्राइसिस है उसकी वजह से जो इम्पैक्ट हो रहा था उस पर कैसे बैलेंस किया जाए, उस पर ये लोग फोकस कर रहे थे। और फिर जो सिस्टम ऑफ जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट है, जो collapse of the system of fixed exchange rate, तो ये दो बातों पर इनकी जो डिस्कशन हुआ करती थी जब आ, ये छह देश थे। इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो नाइनटीन सेवेंटीज़ में विजिबल भी थी, जो ऑयल क्राइसिस है और जो एक्सचेंज रेट है, एक्सचेंज रेट मतलब जो एक्सचेंज रेट का मतलब हो गया कि जैसे डॉलर है इसके टर्म में दूसरी करेंसी किस तरीके से, तो ये एक्सचेंज रेट है। तो जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट है मतलब मार्केट पर बेस्ड जो एक्सचेंज रेट नहीं था, जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट है कि फिक्स ही था, कुछ भी हो एक डॉलर इतने करेंसी के बराबर ही होगा, किसी भी करेंसी की वैल्यू के बराबर होगी, ये फिक्स्ड एक्सचेंज रेट है। तो ये इसके कोलैप्स के ऊपर भी काफ़ी जो चर्चा आपकी होती, तो खासतौर से जो बातचीत होती थी जनरली जो पार्टिसिपेंट वो इकोनॉमिक पॉलिसी को लेकर होती थी। फिर 1976 के अंदर कनाडा इसमें ऐड हुआ, first G seven met in Puerto Rico में पहली बार जो G7 देश हैं वो मिले 1976 में कनाडा के एड ऑन होने के बाद। कमेंट सेक्शन बताओ कि ये जो है ये किस कंट्री के अंदर है, in which country, comment section में जस्ट let us know. फिर आ, इसके अलावा फिर G seven took place in London in 1977। फिर Ottawa summit of 1981, European community has been part of all working session, जितने भी वर्किंग सेशन उसमें uh, जो यूरोपियन कम्युनिटी है, फिर वही आगे चल के यूरोपियन यूनियन बना। नाइनटीन एटीज़ में फर्दर जो एक्सटैंड जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम तक ही डिस्कशन आपका होता था उसको फर्दर एक्सपेंड किया गया और उसमें फॉरेन और सिक्योरिटी इश्यूज को भी इंक्लूड किया गया, सुरक्षा और आप कह सकते हैं जो फॉरेन इश्यूज हैं उनको भी साथ में इंक्लूड जो है वो किया गया। फिर सोवियत जनरल सेक्रेटरी मिखाइल जो गोर्बाचेव है उनको भी बुलाया गया लंदन समिट 1991 में। फिर 1998 में रशिया को ऐड किया गया। फिर उसके बाद रशिया ने जो ऑक्यूपाई किया क्रीमिया को, तो उसके बाद जी ये जो जी एट ग्रुप बना था, तो जी एट ग्रुप में से रशिया को हटा दिया गया। तो यहाँ पे आपको समझना है दो डेट, पहले तो देखो छः का ग्रुप था, फिर 1976 के अंदर कनाडा का एडिशन हुआ, फिर 1998 के अंदर अगर आप देखोगे तो फिर रशिया का ऐड हुआ, फिर 2014 जो है उसमें रशिया को हटा दिया गया। तो ये दोबारा से पहले जी सिक्स था, फिर G7 हुआ, फिर उसके बाद जी एट हुआ, फिर रशिया को हटाया गया, तो फिर दोबारा से आपका ये G7 हो गया। अब इसके इकोनॉमी की बात करें तो G7 कंट्री लगभग 10% of the world population, 31% global GDP और 21% ग्लोबल कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन के लिए जो है रेस्पॉन्सिबल है। इंडिया चाइना इसका हिस्सा नहीं है, बट अगर आप नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी वाला जो डॉक्यूमेंट जिस पर हम लोगों ने बहुत डिटेल में डिस्कशन भी किया है, अगर उस डॉक्यूमेंट को देखोगे सो उस डॉक्यूमेंट के अंदर China sorry US has specifically highlighted, ये चीज़ हाईलाइट की गई है कि जो इंडिया है, इंडिया को भी इसका पार्टिसिपेंट या इसका हिस्सा बनाया जाए, इस पर there is a possibility. Next देखते हैं, civilians have to be removed from Kherson says Putin. अब देखो यहाँ पे हमारे लिए क्या टॉपिक निकल के UPSC के लिए बनता है। अब ये तो है, लेकिन हमें हमारे लिए ज्योग्राफी का यहाँ पे प्रश्न बनता है, ठीक है। तो ये आपको मैं मैप के माध्यम से लेट मी शो यू. अगर आप देखोगे न्यूज़ का ही है, तो यहाँ पे देखो ये समुद्र जो है ये ब्लैक सी का है, ये सी ऑफ अजोव है, ये ठीक है, ये ब्लैक सी है, ये सी ऑफ अजोव है, आ, ये आपका यूक्रेन है, रशिया है, और ये क्रीमिया है, Kherson है, ज़ेपोराजिया है, डोनेट्स्क है, लुहांस्क है और रशिया। देखो अगर आप इस पूरे मैप को समझोगे ना, क्योंकि देखो रशिया इधर उसका कोई लेना देना नहीं है, जो वॉर पूरा चल रहा है वो इसी इलाके में है, तो इसको तो उसने 2014 के अंदर ले लिया था। फिर ये Kherson रीजन है, यहाँ भी, भी चाइना फोर्सेस है, यहाँ सॉरी रशियन फोर्सेस है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, और यहाँ तो रशियन स्पीकिंग है। तो ये एक बफर एरिया है। तो मतलब अगर यहाँ से अटैक होता है तो सबसे पहले ये जो बफर एरिया है उसके बाद ही रशिया तक रीच किया जाएगा। तो ये ये क्यों ऐसा हो रहा है? बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग नाटो जो एक्सपेंशन पॉलिसी है। अगर नाटो एक्सपेंशन पॉलिसी नहीं अपनाता तो ये जो वॉर हुआ है ये शायद रुक रुक सकता था। तो बस अभी हमें ये जानना है कि Kherson रीजन कहाँ पे लोकेटेड है। ये ऐसे प्रश्न प्रीलिम्स में खासतौर से ज्योग्राफी के अंदर आपके लिए फ्रेम होते हैं। ये सिटीज़ के बारे में देखें नास की कौन से आ, मतलब मैच द फॉलोइंग में या कुछ इस तरीके से Kherson रीजन न्यूज़ में है तो you should know about certain fact. जैसे आपसे पूछ सकते हैं कि कौन सा सी समुद्र पास में है, तो ये ब्लैक सी है, ये सी ऑफ अजोव है, तो ये आपको याद रखना चाहिए कौन सी कंट्री कौन सी जो फेमस सिटीज़ ये आसपास लोकेटेड है। तो ये ज्योग्राफी कंटेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट आपका बन जाता है। फिर उसके बाद क्या है कि ये ब्लैक सी में लोकेटेड है और जो नाइपर रिवर है ये है। तो दो फैक्ट आपको याद रखना है, Kherson रीजन एक तो ब्लैक सी के पास लोकेटेड है और नाइपर रिवर जो है वो है, और ये इकोनॉमिक रीजनल इकोनॉमिक हब भी है क्योंकि पोर्ट है पास में ही, पोर्ट आ, मतलब समुद्र है, अब ब्लैक सी है, उसके बाद उधर साइड में सी ऑफ अजो है, तो इसका लोकेशन भी इसको व्यापार के कंटेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट बना देता है। तो ज्योग्राफी में मैपिंग के लिए ध्यान रखना। नेक्स्ट देखते हैं, China's home grown Beidou satellite system eyes global footprint. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और ग्लोबल डोमिनेंस। ये इसका बहुत अच्छा एक आप कह सकते हो कि रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, that is science and technology and जो ग्लोबल डोमिनेंस की अगर हम बात करते हैं, ये दोनों चीज़ें देखने की बात है। तो इसको थोड़ा सा मैं let me give you the context और उसके बाद फिर जो भी आर्गूमेंट है इस आर्टिकल में, इंटरनेशनल रिलेशन का जो पेज है उसमें आपको देखने को मिलेगा। तो let's see the context first and then we will decide, फिर उसके बाद जो आर्गूमेंट है उसके बाद हम डिस्कस करते हैं। देखो क्या है कि जो ये इक्कीसवीं सदी है, इक्कीसवीं सदी जो है ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जब हम बात करते हैं, सो दिस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इसे हम हम इसे फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन कहते हैं, डिजिटल रिवोल्यूशन कहते हैं। इट मीन्स टेक्नोलॉजी बेस्ड जो प्रोडक्ट्स हैं उसका बहुत ज़्यादा फ्यूचर के अंदर जो डिमांड है that is going to increase. आपका बहुत अधिक जो डिमांड है वो इंक्रीज होगा फ्यूचर की जब हम बात करते हैं। तो आप इमेजिन करो कि जो भी देश टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट पे उसका डोमिनेंस है वो इकोनॉमिक एंगल में भी काफ़ी अधिक डोमिनेट करेगा। जैसे पहले के समय में ऑयल का डिमांड बढ़ा बहुत ज़्यादा, जब ऑयल तो जिन जिन देशों के पास ऑयल था जैसे वेस्ट एशिया, तो वो बहुत तेज़ी से अमीर हो गए। वाई? बिकॉज ऑयल निकाला, अगर वेल्थ ज़रूरत है वेल्थ डिग किया, निकाला और बेचा, इससे उनकी अर्निंग होती थी। तो ये एक फैक्ट है। दूसरा ये है कि जैसे technology based products, technology based product चाहे वो स्पेस टेक्नोलॉजी हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो या बायोटेक्नोलॉजी हो, किसी भी एरिया, नैनो टेक्नोलॉजी हो, किसी भी एरिया में आप चले जाओ, उनका एप्लीकेशन बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एरिया एरिना में बढ़ता जा रहा है। बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन एग्रीकल्चर में आपका बढ़ता जा रहा है। अब ये जो एग्जांपल Beidou का, ये क्या है, ये बेसिकली स्पेस टेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन है, तो चाइना इस पर आगे जा रहा है। तो यहाँ पे सोचने वाली बात क्या है कि जो भी देश इन टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट पर आगे जाएगा वो अपना इकोनॉमिक डोमिनेंस बहुत इंक्रीज कर लेगा और वो उसके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज होगा। अगर आप इकोनॉमिकली लेवल पे विश्व में अपना डोमिनेंस बढ़ा लेते हो तो फिर पॉलिटिकल सोशल लेवल पे भी आपका जो डोमिनेंस है that is obviously that is going to increase, आपका जरूर से इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे अगर आप चाइना की स्ट्रेटजी को समझने का कोशिश करो जिसको आप हाईलाइट कर सकते हो, तो चाइना ने basically if you try to understand, तो चाइना ने ऑलरेडी एक जो उसमें अपना एक इकोनॉमिक लेवल पे डोमिनेंस बनाने के लिए इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो डेवलप किया है। इकोनॉमिक कॉरिडोर जैसे for example one belt one road initiative OBOR, इसके तहत क्या है कि चाइना जो है अलग अलग जितने भी देश हैं, अलग अलग रीजन्स, वहां तक एक इकोनॉमिक कॉरिडोर डेवलप कर रहा है। मतलब आ, रेल के माध्यम से, रोड के माध्यम से, इवन डिजिटल कनेक्टिविटी वो इस्टेब्लिश जो है वो कर रहा है। और China one belt one road के माध्यम से जो कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश कर रहा है, धीरे धीरे जो जो इस कॉरिडोर के अंदर आएंगे उनकी वो डिपेंडेंसी भी इंक्रीज कर रहा है। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल ये कहेगा कि देखो स्पेस टेक्नोलॉजी में आपको ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, आप एक काम करो, आपको नेविगेशन की ज़रूरत है, चलो हमारे Beidou सिस्टम का यूज़ करो, जीपीएस का यूज़ करो मत करो, इससे बेटर फैसिलिटी हम आपको Beidou के अंदर देंगे। तो ये स्पेस टेक्नोलॉजी के माध्यम से चाइना क्या कर रहा है, इस सारे जो देश इस इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर हैं उन पर ये अपना प्रेजेंस बढ़ाएगा जब आप स्पेस टेक्नोलॉजी के कंटेक्स्ट में देखोगे। इसी तरीके से इवन डिजिटल कनेक्टिविटी के माध्यम से जो डिजिटल इकोसिस्टम है उसको चाइना कई देशों में कंट्रोल करता है। तो जब आप डिजिटल इकोसिस्टम को कंट्रोल कर लेते हो तो वहाँ पे लोगों के परसेप्शन को कंट्रोल कर सकते हो, फिर सरकार को कंट्रोल कर सकते हो। इवन अगर आप किसी की देश की इकोनॉमिक लाइफ को कंट्रोल कर सकते हो तो उसको जो है उसके पॉलिटिकल और दूसरी जो सोशल लाइफ है उसको कंट्रोल कर सकते हो। ये सारी तो धीरे धीरे जब किसी चीज़ पर डिपेंडेंसी बढ़ती है, आपको भी लगता है कि ठीक है यार ये यूएस का जीपीएस है, रशिया का ग्लोनास है, इससे बेटर मेरे को Beidou मिल रहा है, let's go for it. Even कई सारी ऐसे सर्विसेज में पहले चाइना कहेगा देखो एक काम करो, ऐसा मत करो कि सारी चीज़ों में आप जो है जीपीएस यूज़ कर रहे हो, हमारा भी ट्राई करके देखो। तो सऊदी अरेबिया है या कुछ देश है छोटी छोटी सर्विसेज में छोटी छोटी चीज़ों में आगे लिखा है, I will tell you, तो उनमें फिर ये चाइना का जो नेविगेशन सिस्टम Beidou है उसको क्या इस्तेमाल करना स्टार्ट होगा। धीरे धीरे उनको लगा अरे ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, उसके बाद फिर जीपीएस की जगह इसका इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देंगे। और फिर धीरे धीरे जो है अगर ऐसा होगा जब आप नेविगेशन को कंट्रोल कर लेते हो, नेविगेशन पर हर चीज़ निर्भर करती है, आप कहाँ जा रहे हो, आप अगर जाते हो, इवन अगर आप देखो सिंपल सी बात है, जब आप जीपीएस का इस्तेमाल करते हो तो जीपीएस से जो डेटा जनरेट होता है कि आप कहाँ से कितना मूव होते हो, कहाँ किधर जाते हो, वो पूरा डेटा जनरेट होता है और वो सब मार्केट के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। That data is basically used in the market, मतलब मार्केट स्ट्रेटजी और इन सबको डेवलप करने में होता है। तो वो अगर अगर इस चीज़ का कंट्रोल चाइना के पास चला जाएगा Beidou के, के माध्यम से, सो चाइना के पास वो डेटा जाएगा और फिर मार्केट लेवल पे भी वो अपने जो भी पॉलिसी बनाता है, जो मार्केट डोमिनेंस उसे बनाना है, that China can easily do it, वो भी चाइना आसानी से कर सकता है। तो ये सब एक लंबी सोच होती है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको ये नहीं एक हेडलाइंस नहीं पढ़ लेनी कि अच्छा Beidou है, चाइना ने ऐसे कह दिया, आपके लिए जो टॉपिक निकल कर आता है वो ये कंटेक्स्ट में आता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। हमेशा मैंने आपको कहा कि इन्फॉर्मेशन बेस्ड पर नहीं जाना है, इन्फॉर्मेशन बहुत जो इन्फॉर्मेशन बेस्ड है, किसको क्या प्राइस मिला, या बहुत सारे जिस पर डेटा और इन्फॉर्मेशन बहुत अधिक रहता है ना, उनमें जो फोकस है आज के समय में वो कम हो चुका है। तो वो चैलेंज नहीं है, वो तो आप कैसे भी पढ़ सकते हो, अगर कोई कंपाइलेशन भी साल के एंड में पढ़ोगे तब भी वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक साथ मिल जाएंगी, तो उस पर बहुत पीछे भागने का जरूरत नहीं होता है। समझने का जो जरूरत होता है वो है एप्लीकेशन को, कि अच्छा ये इन्फॉर्मेशन है, इस पर क्या तरीके का जो एंगल है वो बन सकता है, किस तरीके से जो प्रश्न है वो आपके लिए फ्रेम हो सकते हैं। सो लेट्स सी फर्दर। अब देखो यहाँ पे इन्होंने काफ़ी सारी सैटेलाइट्स जो है वो लॉन्च किए हैं। अगर देखा जाए तो लगभग 29 सैटेलाइट्स 2000 से 2017 तक लॉन्च किया है। सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट्स लॉन्च 16 सैटेलाइट्स 2018 में, 19-20 में भी काफ़ी सारी सैटेलाइट्स है। और इनमें देखो अलग अलग सैटेलाइट्स है, लगभग जैसे जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट लगभग मतलब बाईस हज़ार माइल्स अर्थ के अर्थ के सरफेस से या पैंतीस हज़ार किलोमीटर अर्थ के सरफेस से, ठीक है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट पे है। मीडियम अर्थ ऑर्बिट में जियो सिंक्रोनस, मतलब अलग अलग पोजीशनिंग जो है इन सैटेलाइट की। और काफ़ी सारी सैटेलाइट्स हैं बिडाओ की, जैसे ये आप पिक्चर देखो, ये अर्थ है, हर जगह पे एरिया कवर्ड है। तो ये कोशिश क्या कर रहा है कि इसके माध्यम से, जैसे ये इंडिया है तो यहाँ पे इनको भी सर्विसेज दे, आसियान देशों को सर्विसेज दे, इधर दे, अफ्रीकन देशों को दे, वेस्ट एशिया को दे। और इसने इसलिए बहुत सारी सैटेलाइट्स जो है वो अपनी लॉन्च खूब सारी कर ली है नेविगेशन सिस्टम को, नेविगेशन सर्विसेज को जो है वो प्रोवाइड करने के लिए। बहुत सारे लेवल पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो कंपोनेंट्स हैं इसमें, जैसे स्पेस सेक्शंस के अंदर आपके बहुत सारी सैटेलाइट्स हैं, जैसे काफ़ी सारी सैटेलाइट्स हैं, फिर ग्राउंड में काफ़ी सारे जो कंट्रोल स्टेशंस हैं, उसके बाद जो कई सारे जो ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसमें चिप्स, मॉड्यूल्स, एंटीनास, टर्मिनल्स, ये सब चीज़ें हैं। और धीरे धीरे जो इसका एप्लीकेशन है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा इकोनॉमिक सोशल सेक्टर के अंदर, ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा एक जो नेविगेशन के लिए एक रिलायबल टेक्नोलॉजी वो ये लोग डेवलप कर लेंगे। तो चाइना डेली जो पेपर है उसमें सब मेंशन आपका किया गया। तो ये ऑब्जेक्टिव्स हैं एक तरीके से जो वो अचीव करना चाहते हैं। तो instead of GPS they want to कि विश्व जो है उनका बिडाओ सिस्टम को इस्तेमाल करे, जीपीएस की जगह जो है बिडाओ सिस्टम का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा हो, ऐसा उसका आ, मानना है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो जैसे आसियान जो देश है, एसोसिएशन जो मतलब जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, उनकी जो ग्रुपिंग है लगभग दस देश है इसमें, तो उनके साथ कोऑपरेशन को इंक्रीज करना, अफ्रीकन यूनियन के साथ, अरब स्टेट, लैटिन अमेरिका जो साउथ अमेरिका है, कैरेबियन कंट्रीज हैं जैसे वेस्ट इंडीज़ है, ये सारे एरियाज के साथ चाइना अपना प्रेजेंस बढ़ाना चाहता है, इनके माध्यम से कोऑपरेट करना चाहता है। ट्वेंटी ट्वेंटी से ऑलरेडी जो साउथ एशिया के अंदर काफ़ी तेज़ी से आ, उसका डिस्कशन भी हो रहा है। कई देश जैसे Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, they have adopting the Beidou satellite navigation system को। One belt one road initiative में जो कंट्रीज इंक्लूडेड हैं उनके साथ पहले प्रायोरिटी में जो चाइना है वो रख रहा है बिडाओ सिस्टम को। अब हमने भी एक नेविगेशन सिस्टम डेवलप किया, कमेंट सेक्शन में बताओ वो कौन सा है, what is the name of that navigation system, और उसका जो भारत है उससे कितने किलोमीटर तक का एरिया कवरेज आपका है। तो देखो चाइना क्या कर रहा है, one belt one road initiative के माध्यम से, one belt one road initiative के माध्यम से इकोनॉमिक डोमिनेंस मतलब इकोनॉमिक कनेक्टिविटी देशों के साथ बना रहा है, उनके मार्केट तक रीच कर रहा है। इसके अलावा जो देश उस पूरे कॉरिडोर के अंदर है, जो इस इस पूरे one belt one road initiative के अंदर उनको कह रहा है कि आप हमारे नेविगेशन सिस्टम का भी जो है बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करो। सऊदी अरेबिया जैसे mapping, positioning people, vehicles in the desert इस पर्पस के लिए इस्तेमाल करता है। तजाकिस्तान भी इस्तेमाल कर रहा है डैम्स, लेक्स को मॉनिटर करने के लिए। लेबनान जो है इसका इस्तेमाल कर रहा है अपने पोर्ट में मैराइन सर्वे और कंस्ट्रक्शन के लिए। बर्किना फासो जो है उसको भी इस्तेमाल कर रहा है construction of hospital and all. Pakistan, Russia जो है दे आर, ये भी दो एक Beidou के इंपॉर्टेंट हब है। तो ये एग्जाम्पल्स हैं कि किस तरीके से जो Beidou सिस्टम है उसका इस्तेमाल आपका जो है वो किया जा रहा है। उसके अलावा जैसे they have also operating reference station, continuously operating reference stations. जैसे मान लो बहुत सारा एरिया है तो उसका एक एक कंट्रोलिंग स्टेशन बना जाएगा, जैसे थाईलैंड के अंदर क्रिएट किया गया 2013 में। उसके अलावा चाइना, श्रीलंका, उन्होंने 10 COR और सेटअप करने की बात की, मतलब श्रीलंका में किया। अब आप इमेजिन करो 10 COR, अब इसके अंदर क्या होता है कुछ पता नहीं है, श्रीलंका के अंदर सेट कर दिया, श्रीलंका के पास में भारत है, तो वहाँ जितनी भी एक्टिविटीज़ होंगी सबकी इन्फॉर्मेशन पूरा चाइना के पास जाएगी। तो ये इमेजिन करो। तो ये सब तरीके हैं कि पूरा इकोसिस्टम ऐसा क्रिएट कर लो कि it will be very very difficult कि हर चीज़ की जानकारी आपकी देश के पास है, मतलब उनके जो बड़े बड़े पॉलिसी मेकर्स हैं और उनके पास सारा का सारा जो इन्फॉर्मेशन है that reaches. नेक्स्ट देखते हैं the real issue at COP 27 is energy inequity. अब देखो इसमें बहुत सारी बातें होती रहेंगी जब तक ये मीट नहीं होती है, ठीक है। बट हर चीज़ में थोड़ा थोड़ा मैंने आपको बताया था कि जो जब तक ये कॉप 27 नहीं होता तो बहुत सारे आर्गूमेंट ये देते रहेंगे, तो इतना सारा आर्गूमेंट अगर आपको हम कैरी करेंगे तो ठीक नहीं है। बट हाँ, कुछ नई नई चीज़ें आ जाती हैं, जैसे यहाँ पे एक टर्म है एनर्जी इनइक्विटी और उसका डेटा दिया हुआ, तो हम उसको we will go through it, data आप नोट कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा जो ये आर्गूमेंट एक बार ये मीट हो जाए उसके बाद आर्टिकल्स आएंगे, those articles will be more relevant, ठीक है। अभी तो ये प्रिडिक्शन आपका चल रहा है। अब देखो यहाँ पे एक टर्म मेंशन्ड है, वो है ग्लोबल एनर्जी, जो है global energy inequity. Global energy जो इनइक्विटी है, इसका मतलब क्या है कि कहीं एनर्जी आपकी अवेलेबल है, कहीं एनर्जी अवेलेबल नहीं है। जैसे भारत में पहले था कि गांव देहात इलाकों में लाइट जाती थी, चार चार दिन नहीं आती थी, या चली गई तो फिर या पहुंची ही नहीं, ऐसा बहुत सारा है। आप एनर्जी एक्सेस कर पा रहे हो, सामने वाला नहीं कर पा रहा है, तो आ, आपके आ, शहर के अंदर जो है लाइट और सब कुछ है, दूसरा नहीं है, दूसरे शहर में नहीं है। तो ये सब क्या है, these are the example of energy inequity, ठीक है। मतलब एनर्जी की जो एक्सेसिबिलिटी, अवेलेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, ये तीनों कंटेक्स्ट में किसी के पास है किसी के पास नहीं है, तो ये एनर्जी इनइक्विटी होती है। तो यहाँ पे देखना है तो यहाँ पे लगभग 733 मिलियन डेटा आप यूज़ कर सकते हो कहीं जगह पे, had no access to electricity, 2.6 billion जो है क्लीन फ्यूल टेक्नोलॉजी की एक्सेसिबिलिटी उनके पास नहीं है। एवरेज पर कैपिटा एनर्जी जो यूज़ है रिचेस्ट 20 कंट्रीज में 85 टाइम्स हायर है if you compare with the 20 poorest country. तो ये देखो, ये डेटा आप यूज़ कर सकते हो।
जब आप कोई भी टॉपिक आता है डेवलप्ड वर्सेस डेवलपिंग ऐसा कुछ, या एनर्जी सिक्योरिटी, क्लाइमेट चेंज, ऐसा कुछ भी प्रश्न आता है तो वहाँ पे आप इस डेटा का इस्तेमाल कर सकते हो। You can use this data. आप बता सकते हो कि देखो एवरेज पर कैपिटा एनर्जी, मतलब हर हर पर्सन एक जो ये अमीर देशों में रह रहा है वो पचासी गुना ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है जो गरीब देशों में रहता है। तो ये थोड़ा सा डेटा आप यूज़ कर सकते हो बहुत जगह पे कि किस तरीके से बहुत हाई लेवल का जो एनर्जी कंजम्पशन देखने को आ, मिलता है। इसके अलावा वी कैन से कि, कि काफ़ी सारा डेटा है, एनर्जी सप्लाई पर निर्भर ह्यूमन डेवलपमेंट भी बहुत अधिक करता है। ठीक है, जो एनर्जी सप्लाई है उस एनर्जी सप्लाई पे ह्यूमन डेवलपमेंट भी बहुत अधिक वी कैन से कि देखो अभी आप खुद इमेजिन करो लाइट नहीं है, अगर लाइट नहीं है तो फिर कितनी सारी एक्टिविटीज़ आपकी रुक जाएंगी। सरकार अपनी बहुत सी सुविधाएं जो है वो डिजिटल सिस्टम के द्वारा देता है, अब वो उसको रन करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए हर चीज़ के लिए। आप लाइफ इमेजिन करो विदाउट इलेक्ट्रिसिटी तो बहुत मुश्किल हो जाती है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट और एनर्जी सप्लाई का बहुत अच्छा खासा आपका लिंकेज है। सब सहारन अफ्रीका में 487 किलोवाट आवर है कंजम्पशन की बात करें। उसके बाद जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है 73 पर 1000 live birth, maternal mortality rate ratio ये है। तो ये सब मतलब इतना तो याद नहीं रहेगा, बट ये सिर्फ ये दिखाने के लिए है कि जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है कंपेरेटिवली अगर हम देखें तो जहाँ पे एनर्जी सप्लाई कम है तो वहाँ पे ह्यूमन इंडिकेटर्स भी इतने अच्छे नहीं है, पुअर है। जैसे ये आप डेटा देख सकते हो 2022 के अंदर देखा जाए तो ये फर्दर आपके जो है ये जो इनिक्विटी है फर्दर इंक्रीज हुई है। क्यों? क्योंकि एनर्जी के प्राइजेस बढ़े हैं। एनर्जी कंजम्पशन की अगर हम बात करें तो वो कंजम्पशन डिपेंड करती है अफोर्डेबिलिटी पर भी। तो यहाँ पे इस वजह से भी वी कैन से कि इवन एनर्जी अवेलेबल है but it is very costly, तो सब लोग उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, बिल बहुत अधिक आ रहा है तो वो अवॉइड करेंगे यूज़ करना। ठीक है, अगर कोई, क्योंकि पेंडेमिक है, ये सब सिचुएशन में कमाई भी कम हुई है, अब इस वजह से अगर एनर्जी बिल्स बहुत बढ़ जाए, पेट्रोल डीजल और इन सब के भी प्राइसेस बढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो ये सब चीज़ें क्या है, ये भी एक प्रकार से एनर्जी इनिक्विटी के लिए रेस्पॉन्सिबल कि कहीं पे आपको एनर्जी की अवेलेबिलिटी है, कहीं पे नहीं है, कहीं पे होने के बाद भी अफोर्डेबिलिटी नहीं है, कहीं पे एक्सेसिबिलिटी नहीं है। ये सब क्या है, these are the these are things which are linked with the energy inequality. तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग की बात करें उसमें इंक्रीज हुआ है। सत्तर मिलियन एडिशनल पीपल जो है they have fall below the poverty line of dollar three point two per person per day because of जो चीज़ें आपके डेवलपमेंट्स हो रहे हैं। तो इतने सारे ये डेटा आप यूज़ कर सकते हो, इतने सारे लोग जो है गरीबी रेखा के नीचे आए। तो पुअर और जो वनरेबल है we can say in energy importing countries of global south suffer the most. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम ऑयल के लिए बहुत ज़्यादा निर्भर होते हैं, अगर ऑयल की अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी तो जो देश जितना अधिक चीज़ों को इंपोर्ट करता है और उस पर निर्भर होता है वो देश उतना ही वनरेबल हो सकता है। अगर एनर्जी की नीड हम सब इंपोर्ट करके ही पूरी कर रहे हैं तो ये हमारी वनरेबिलिटी भी बढ़ा देगा कि इंटरनेशनल लेवल पे वॉर कुछ हो गया तो आपका ऑयल का प्राइस बहुत अधिक बढ़ जाएगा और उसका नुकसान होगा। 90 मिलियन पीपल एशिया में, अफ्रीका में like who have gained access to electricity recently can not afford to pay their energy bill. तो ये ये भी लगभग इतने सारे लोग इवन uh, अगर they are able to access the electricity still they are not able to you know जो है बिल ही नहीं पे कर पा रहे हैं। ये भी एक डेवलपमेंट जो है देखने को मिल रहा है। अच्छा, let me inform you, prelims में के टॉपिक जैसे Machchhu river, president silver trumpet, Neanderthals, Hunga Tonga, Hunga Ha'apai volcano, ये मैंने यूआईएस चैनल के अंदर 9 पीएम को डेली बेसिस में जो सेशन होता है नौ मिनट का, दस मिनट का इस तरीके से, तो उसमें सारे ऐसे टॉपिक्स आई कवर, ठीक है। तो उसको आप लोग को करना ही है जब तक आप ये प्रीलिम्स का तेईस चौबीस की तैयारी आप कर रहे हो, तो ये आप टाइप करना यूट्यूब में आपको मिल जाएगा U I A S channel, link मैंने आपसे ग्रुप में शेयर भी किया हुआ है। तो ये सारे टॉपिक्स कल जो है अब आपके कवर थे, आज भी सेशन होगा। कल एक सेशन संडे को उस चैनल पे आई विल अपलोड, जिसमें वीक के जितने भी मेंस के क्वेश्चंस हैं ना वो एक साथ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जैसे हम लोग ये सेशन कर रहे हैं इस पर बेस्ड जो मेंस के प्रश्न होंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों में, that I will give you, आपको उसको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो ये अराउंड नाइन या टेन ए एम के अंदर कल आपका वो अपलोड हो जाएगा, तो आप उसको गो थ्रू होना। और संडे का द हिंदू जो है वो भी आ, आ, जो है वो आपका संडे का जो द हिंदू है वो थोड़ा टाइम में फ्लेक्सिबिलिटी रहती है। I hope you all are aware. U I S channel जो है, यू आई एस चैनल, तो यहाँ पे ये सारे टॉपिक्स आपके कवर होते हैं। You can go through it, nine prelims ज्ञान सीरीज एंड ऑल आपका चल रहा है, जैसे glyphosate, I M T trilateral, pink lake और बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स जो है आई एम कवरिंग की जो प्रीलिम्स एस्पेक्ट की चीज़ें हैं वो आपके लिए कवर हो जाए अच्छे से। नेक्स्ट देखते हैं, all employees can opt for EPFO pension scheme, supreme court, honourable supreme court ने बोला। अब देखो ये, अब इसमें थोड़ा आर्टिकल्स आएंगे तो आप लोग गो थ्रू होना। और ईपीएफओ के बारे में देखा जाए, जैसे प्रोविडेंट फंड के बारे में आप जानते होंगे, जैसे कहीं आप काम करते हो तो काम करते हो तो पीएफ कटता है, ठीक है। तो उसको मैनेज जो पूरा किया जाता है उसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन जिसे ईपीएफओ बोलते हैं, employed provident fund organisation, EPFO कहा जाता है। तो यहाँ पे देखो ऑनरेबल कोर्ट ने क्या किया है, ऑनरेबल कोर्ट ने कुछ बातें कही हैं, जैसे जो जो पहले क्या था, जो पेंशन कवरेज है उसको 2004 extended in 2004 to employee drawing salary more than 15,000 per month subject to, ठीक है। तो यहाँ पे जो पेंशन कवरेज थी आ, है ना, आ, जो पेंशन कवरेज को it was extended in 2004 आ, ऐसे एम्प्लॉयज़ को जो कि सैलरी 15,000 से ज़्यादा आपको उनको मिल रही थी। और जो member they have to contribute at the rate of, मतलब आपकी सैलरी है उसमें से 1.16% जो सैलरी है उसमें कंट्रीब्यूट करना इतना परसेंट। अगर जो इनकम है मंथली इनकम पंद्रह हज़ार पर मंथ है, और जो एम्प्लॉई है they should have the exercise option within six month from September one two thousand fourteen. मतलब अगर उन्हें इस फैसिलिटी का यूज़ करना है तो उनके पास मौका था 2014 के बाद से छः और महीनों के लिए, ठीक है, सिक्स मंथ के विद इन ये फैसिलिटी आपको करनी थी। अब क्या है कि जो रिक्वायरमेंट है एडिशनल कंट्रीब्यूशन ऑफ 1.16 जो है वो उसको इनकरेक्ट बोला गया, और implementation stayed for six month, entitlement not limited to employees who had already exercised an option under the uh, un-amended EPS, मतलब जिन्होंने ऑलरेडी लाइक uh, जो भी एंटाइटलमेंट uh, दिया गया है it will not be limited to employees जिन्होंने ऑलरेडी uh, जो ऑप्शन है एम्प्लॉय पेंशन स्कीम का उसको यूज़ कर लिया है। जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय है they will jointly opt for enhanced pension coverage if they had not done so prior to 2014 amendment. मतलब अगर नहीं किया है तो दे हैव द ऑप्शन और उन्हें करना पड़ेगा within the four month from today. मतलब जो जजमेंट आया उसके चार महीने तक का ऑप्शन दिया गया है। मतलब यहाँ जो 2014 के बाद से छः महीने का ऑप्शन दिया गया था कि आपको ये सारा करना है, अब इसको इंक्रीज करके आपका आ, मतलब अभी इसको अवेल करने के लिए पर अभी बहुत सारे आर्टिकल्स आएंगे तो आ, वो गो थ्रू हो जाएंगे, ठीक है। तो यही बातें इसके अंदर लिखी हुई हैं। तो अभी बहुत सारे इसमें आर्टिकल्स आएंगे ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा क्या बातें कही गई हैं। तो अभी कोर्ट ने क्या बातें वो मैंने दो तीन पॉइंट्स आपको बता दिए। अब इसमें एडिटोरियल्स में आर्टिकल्स आएंगे कि इसका क्या इम्पैक्ट है, कोर्ट ने क्या कहा है, क्या स्कीम है, बहुत सारी डिटेल में सब कुछ आएगा, ठीक है। इस वीक के अंदर ये सब आर्टिकल्स आपको देखने को, तो उसको डिटेल में we will discuss. Unacademy में आप उससे जुड़ सकते हो, नवंबर कोर्स ऑलरेडी चल रहा है। Unacademy डॉट कॉम में जाना, UPSC CSE select करना है और जो कोड यूज़ करना है that is S P L I V E, S P L I V E, ठीक है। तो अनअकैडमी डॉट कॉम में जाओ, UPSC CSE select करो, कोड डाल के आप ज्वाइन कर सकते हो। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये सब अपकमिंग हर मंथ में कोर्सेस रहेंगे। 2023 और 24 की तैयारी कर रहे हो तो आप जरूर से ज्वाइन करें। अनअकैडमी सिविल सर्विस चैंपियनशिप का हिस्सा आपको जरूर से बनना है। फिफ्टीन एम सी क्यूज है, सिक्सटीन मिनट्स हैं के अंदर आप कर सकते हो। और आपके पास मौका है, लाइक नवंबर थर्टीन की बात करें, नवंबर थर्टीन को है ग्यारह बजे। सो कोड अगर इफ ये सब फ्री है तो कोड अगर आप यूज़ करना है you can use this code S P L I V और आप ज्वाइन, मतलब आप हिस्सा बन सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगा। कॉम्बैट का हिस्सा भी आप जरूर से बनना, नवंबर सिक्स मतलब कल है आपका, और फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप जीतने का भी आपके पास जो है वो मौका है। तो इसमें भी if they are asking the code you can use the code S P L I V और आप हिस्सा बन सकते हो, ठीक है। अल, अलग से भी ज्वाइन कर सकते हो सारे जितने डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेस हैं। इसका पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर लूँगा S P live current affair Telegram channel पे। आ, कल यू आई एस के अंदर I will like upload the video जिसमें पूरे वीक के मेंस के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। जो ये सेशन है अलग अलग, इसमें सारे वीक के पूरे जो क्वेश्चंस हैं दैट विल बी देयर. आप जाके फिर उसको अटेम्प्ट करो और आ, अपना जो <clears throat> आंसर एटलीस्ट चार पाँच छः क्वेश्चन जो भी आपको मिलेंगे तो उसको आप ज़रूर से फिर अटेम्प्ट करो। ये सारा बेस्ड होगा जो डिस्कशन हम लोग अभी कर रहे हैं क्लास के अंदर, ठीक है, जो पूरे वीक के अंदर किया है। संडे का जो सेशन उस पर टाइम थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है, तो वो भी आप ध्यान रखें। बारह एक बजे के आसपास जो होता है टाइम जिस पर आपका सेशन होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर कल। Thank you everyone, thank you. इसका PDF I will share SPLIVE current affair Telegram channel पे। Thank you.